तो हेलो दोस्तों, आ गए हैं एक और नए वीडियो के साथ और इसमें मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन करवाने वाला हूँ, जिस क्वेश्चन में आप लोगों का जो सेंटेंस में हर एक वर्ड है उसका फर्स्ट लेटर को प्रिंट कराना है, वो भी एक साथ। तो क्वेश्चन देख लेते हैं पहले, क्वेश्चन मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। क्वेश्चन में लिखा है write a program in Java to enter a string and frame a word by joining all the first character of each word, display the new word. यहाँ पर बोल रहा है कि आपको कोई भी सेंटेंस को इनपुट करना है और उसका हर एक वर्ड का पहला कैरेक्टर उठाकर सबको मिलाकर एक नया वर्ड बनाना है। जैसे कि यहाँ पर सैंपल इनपुट यानी एक एग्जाम्पल के तौर पर दिया है, vital information resource under size. Vital का वी, इंफॉर्मेशन का आई, रिसोर्स का आर, अंडर का यू और साइज का एस मिलाकर बन गया वायरस। तो यहाँ पर मैं इसका आप लोगों को सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा लास्ट में। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले लाइन में मैंने लिखा है import Java dot util dot star, उसके बाद क्लास ज्वाइन, ज्वाइन के जगह पे आप और, और कोई भी क्लास नेम डाल सकते हैं। उसके बाद bracket open public static void main string A R G S bracket open bracket close, उसके बाद फिर करली ब्रैकेट ओपन, उसके बाद scanner S C is equals to new scanner system dot in. यहाँ तक तो बहुत ही बेसिक्स था जिसके बारे में मैं आप लोगों आप लोगों को पहले वीडियो में बताया है। उसके बाद मेन प्रोग्राम में आते हैं। उसके बाद लिखा है मैंने स्ट्रिंग पी, यानी यहाँ पर मैंने एक P string data type variable को डिक्लेयर किया है जिसमें कि मैं सेंटेंस को स्टोर करने वाला हूँ, जिस सेंटेंस के हर एक वर्ड के फर्स्ट कैरेक्टर को मिलाकर एक नया वर्ड बनाना है, उससे मैं पी में एक्सेप्ट करने वाला हूँ। उसके बाद मैंने लिखा है int L comma I semicolon. यहाँ पर मैंने दो इंटीजर डेटा टाइप के वेरिएबल को डिक्लेयर किया है। एल एल वेरिएबल में मैं जो स्ट्रिंग पी है उसका लेंथ स्टोर करने वाला हूँ और जो आई है उसको मैं फॉर लूप के अंदर इस्तेमाल करने वाला हूँ। और उसके बाद मैंने दो कैरेक्टर डेटा टाइप के वेरिएबल को डिक्लेयर किया है, कैर एच और एच वन। इसका यूज़ आप लोगों को बाद में वीडियो में पता चलेगा आगे वीडियो में। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उसके बाद मैंने लिखा है system dot out dot print L N enter any sentence. Enter any sentence की जगह पे आप और कोई भी मैसेज दे सकते हैं। उसके बाद लिखा है मैंने p is equals to S C dot next line bracket open bracket close.
यहाँ पर मैंने एक स्ट्रिंग वेरिएबल को एक्सेप्ट किया है। स्ट्रिंग वेरिएबल को एक्सेप्ट करने का सिंटैक्स यही है S C dot next line और एल हमेशा कैपिटल। उसके बाद मैंने क्या किया है, P is equals to inverted comma open, एक बार स्पेस को दबाया, स्पेस बटन को, फिर क्लोज किया। यानी यहाँ पर मैं जो सेंटेंस है उसके सबसे पहले में एक गैप को ऐड कर रहा हूँ। जैसे कि वर्चुअल जो था, एग्जांपल दिया था virtual information resources under size में, वहाँ पर वर्चुअल, वर्चुअल, वर्चुअल जो था उसके पहले कोई गैप नहीं था, तो मैं यहाँ पर गैप ऐड कर रहा हूँ, एक नया गैप। उसका यूज़ आपको वीडियो के बाद में पता चलेगा, वीडियो आगे देखते रहें। L is equals to P dot length, मैंने यहाँ पर L में लेंथ कैलकुलेट किया है कि उसका जो सेंटेंस का जो साइज है वो कितना है। आपको मालूम ही होगा कि लेंथ में स्पेशल कैरेक्टर, कैरेक्टर नंबर कुछ भी जो रहे, उस हर एक स्पेस का तक भी हर एक का एक अपना अपना पोजीशन नंबर होता है और उसको लेंथ में गिना जाता है। तो उसके बाद मैंने लिखा है for I is equals to zero, I less than L, I plus plus. यहाँ पर मैंने एक लूप चलाया है। आपको मालूम ही होगा कि पोजीशन नंबर ज़ीरो से स्टार्ट होता है, किसी भी स्ट्रिंग का पोजीशन नंबर ज़ीरो से स्टार्ट होता है और एल माइनस वन पे ख़त्म होता है। तो वही मैंने यहाँ पर लूप चलाया है I is equals to zero से लेके L minus one, less than L मतलब कि एल माइनस वन। तो सबसे पहली कंडीशन में हम लोग आते हैं for I is equals to zero. जब आई ज़ीरो है तो h is equals to P dot char at I. तो यहाँ पर पी में क्या स्टोर किया था, आ, जो सेंटेंस आपने मान लीजिए वही जो मैंने एग्जांपल बताया था vital information resources under size वाला, उसका ज़ीरो पोजीशन पे वी है, वाइटल का वी। लेकिन वो जो आपने एक्सेप्ट किया था तो आपको याद होगा मैंने उसी में उसके पहले एक गैप ऐड कर दिया था। वो गैप का यूज़ अब आप लोगों को पता चलेगा इस वीडियो में। उस गैप को मैंने प्रिंट किया था तो यहाँ पर ज़ीरोथ पोजीशन पे वाइटल we नहीं होगा, ज़ीरोथ पोजीशन पे होगा गैप जो मैंने वहाँ पर ऐड किया था। तो एच, अब एच is equals to क्या है, अभी गैप है। तो उसके बाद वाले कंडीशन देखिए, if h is equals to equals to गैप। तो आप अभी कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि एच कैरेक्टर है तो कैरेक्टर में गैप के लिए single inverted comma open gap फिर सिंगल इन्वर्टेड कॉमा क्लोज और जो स्ट्रिंग रहता है उसमें double inverted comma open close होता है। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर मैंने एच में गैप को उठाया है तो एच अभी कैरेक्टर डेटा टाइप है। तो if h is equals to equals to gap अगर एच गैप के इक्वल होता है तो उसके बाद उसके अंदर ही मैंने एक और if condition को स्टार्ट किया है। उसमें मैंने लिखा है p dot char at i plus one फिर जो ब्रैकेट ओपन था आई का वो क्लोज किया, फिर जो पी के पहले ब्रैकेट ओपन किया था उसको क्लोज किया। तो इसमें क्या हो रहा है कि आई का वैल्यू अभी ज़ीरो था तो आई प्लस वन का जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा वी। अगर हो सकता है मान लीजिए कि आई जो एच में एक गैप आया, उसके बाद दोबारा भी एक गैप आ गया, उसके लिए मैं यहाँ पर कंडीशन चेक कर रहा हूँ। अगर जो गैप आया उसके बाद वाला, यहाँ पर आई प्लस वन करने का मतलब है गैप के बाद क्या है, गैप के बाद तो यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर वी है। अगर मान लीजिए गैप के बाद एक और गैप होता तो ये कंडीशन ट्रू नहीं होता, उसके बारे में आप लोगों को बाद में बताता हूँ। तो एग्जाम एग्जाम्पल के हिसाब से आगे बढ़ते हैं। P dot char at i plus one, तो गैप के बाद क्या था, V, V not is equals to gap होना चाहिए। जो वी है वो गैप के इक्वल नहीं होगा, यानी कि मतलब क्या है, जो गैप के बाद वाला पोजीशन नंबर पे जो कुछ भी है वो गैप नहीं होना चाहिए। सिंपल बात है, वो गैप नहीं होना चाहिए। अगर वो गैप नहीं होगा तो उसके अंदर इस if condition के अंदर मैंने लिखा है H one is equals to P dot char at i plus one. अगर जो आई प्लस वन पोजीशन पे जो है वो कुछ भी हो सकता है, बस गैप नहीं होना चाहिए। यहाँ पर वी है तो एच वन में क्या हो गया स्टोर we, फिर उसी को system dot out dot print L N नहीं किया मैंने, यहाँ पर ध्यान दीजिए प्रिंट किया है और प्लस एच वन को प्रिंट करा दिया। प्रिंट का मतलब क्या हुआ कि वी मिला, उसके बाद आई मिला, उसके बाद आर मिला, तो वो क्या होगा, एक लाइन में प्रिंट होगा। और एल एन का मतलब क्या, अगर मैं यहाँ पर एल एन देता तो पहले वी मिलता तो फर्स्ट लाइन में, उसके बाद आई मिलता तो वो सेकंड लाइन में, वो एक लाइन में प्रिंट नहीं होता। लेकिन हम लोग को उसको मिलाकर एक वर्ड बनाना है, तो यहाँ पर हम लोग system dot out dot print का इस्तेमाल करेंगे, प्रिंट एल एन का नहीं। उसके बाद मैंने ब्रैकेट क्लोज किया है। तो अगर मान लीजिए कि जो आई प्लस वन पोजीशन है उस पर एक और गैप होता, तो ये कंडीशन if condition true नहीं होता, not is equals to gap वाला कंडीशन अगर ट्रू नहीं होता तो वो एल्स कंडीशन में एंटर करता। एल्स कंडीशन में मैंने क्या लिखा है, कंटिन्यू। कंटिन्यू क्या याद रखिए, सी हमेशा स्मॉल लेटर होना चाहिए, कंटिन्यू का सी स्मॉल लेटर होना चाहिए। कंटिन्यू मतलब क्या कि अगर इफ़ कंडीशन जो ऊपर वाला है वो अगर ट्रू नहीं होता है तो कंटिन्यू मतलब क्या, ये अब आगे बढ़ जाएगा। आगे बढ़ जाएगा मतलब आई का वैल्यू जो ज़ीरो था अब आई प्लस वन हो जाएगा कंटिन्यू होने के बाद। आई प्लस प्लस हो रहा है तो आई प्लस वन हो जाएगा कंटिन्यू करने से, एक कंडीशन वो जंप कर जाएगा। मतलब इस कंडीशन में जो बाकी का नीचे का कुछ अगर आप लोग लिखते हैं तो वहाँ पर वो एंटर ही नहीं करता, वो सिंपल लूप के स्टार्टिंग में चला जाता और आई का वैल्यू को प्लस प्लस कर देता, मतलब एक और बढ़ा देता। तो कंटिन्यू लिख, लिखा मैंने यहाँ पर, कंटिन्यू लिखने से क्या हुआ, आई जो है, जो काउंटर वेरिएबल है वो फॉर लूप में पहुँच जाता फिर से और आई का वैल्यू एक प्लस प्लस हो जाता, ज़ीरो था तो वन हो जाता कंटिन्यू लिखने से। उसके बाद मैंने ब्रैकेट क्लोज किया है, ये ब्रैकेट एल्स का क्लोज किया है, उसके बाद वाला ब्रैकेट फॉर लूप का क्लोज है, उसके बाद नहीं, उसके बाद वाला जो ब्रैकेट है वो फॉर लूप का क्लोज नहीं है। उसके पहले मैंने एक इफ़ स्टेटमेंट लिखा था और इफ़ के अंदर ही जो एक और इफ़ और एल्स है उसको क्लोज किया है मैंने, और उसके बाद वाला जो ब्रैकेट है वो पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन का जो ब्रैकेट था उसके बाद वाला वो, और उसके बाद जो क्लास के बाद ब्रैकेट ओपन किया था वो क्लोज किया है। तो तो आगे भी एक और एक उसके एक स्टेप आगे भी मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। जैसे कि वाइटल जब एक गैप मिला तो शुरू में एक गैप था तो वाइटल का we print हुआ, अब आगे चेक करते जाएगा, चेक करते जाएगा तो वाइटल का वाइ, वाइटल का वी आएगा, फिर I is equals to जब आ, कितना होगा, I is equals to two होगा, तब फिर एक कैरेक्टर उसको मिलेगा जो कि गैप के बराबर गैप के बराबर नहीं होगा, तो फिर ये if condition में घुसेगा नहीं, फिर बढ़ेगा, फिर ऐसे ऐसे करते करते जब वाइटल वर्ड ख़त्म हो रहा है उसके बाद आपने एक गैप दिया होगा, तो उस गैप, वो जब गैप मिलेगा तो जैसे कि वाइटल के बाद गैप है उसके बाद इंफॉर्मेशन लिखा हुआ है, तो वाइटल चेक करते जाएगा, not if H is equals to equals to gap, यहाँ पर ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करेगा तो वो सिंपली आगे बढ़ते जाएगा, फॉर लूप घूमते जाएगा घूमते जाएगा। फिर जब वाइटल के बाद वाला गैप यहाँ पर मिलेगा एच में, तो फिर वो क्या करेगा, if H is equals to equals to gap, उसको गैप मिला वाइटल के बाद वाला जो गैप वो मिला, फिर वो उसके अंदर एंटर किया, उसके अंदर जो if condition है उसको चेक किया कि आई प्लस वन पोजीशन पे जो है वो गैप है कि नहीं, गैप नहीं है, एक गैप के बाद ही आई है, तो वो गैप नहीं होने के कारण एच वन में आई को स्टोर किया, फिर system dot out dot print H one करा दिया। तो इसके पहले क्या प्रिंट हुआ था, वी, अब हुआ प्रिंट आई। इसी तरह इंफॉर्मेशन का ऐसे चेक करते करते जाएगा, इंफॉर्मेशन वर्ड ख़त्म होने के बाद एक और गैप मिलेगा, फिर उसके आई प्लस वन जो उसके बाद वाला पोजीशन है उसको चेक करेगा कि गैप है कि नहीं, अगर वो गैप नहीं होता है तो उसको सिंपली प्रिंट कराएगा। इसी तरह से जब तक एल माइनस वन आई का वैल्यू एल माइनस वन नहीं हो जाता, तब तक ये लूप रन करता रहेगा और एक एक करके वर्ड के सारे जो फर्स्ट कैरेक्टर है उसको उठाकर प्रिंट कराता जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, कमेंट करें, शेयर करें। तब तक के लिए बाय।